ऐसा लग रहा है कि जम्मू कश्मीर को किसी की नज़र लग गई है। चोरी चकारी के मामले हों अलग अलग तरह के किसी भी तरह का क्राइम अगर आप सुनने की कोशिश कीजिए, जम्मू में उसकी एग्जाम्पल आपको आराम से मिल जाएगी। नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Jammu Parivartan में। मैं हूँ रति शर्मा। इस समय हम railway colony में मौजूद हैं और ये जो आप घर देख रहे हैं, इसके साथ साथ में ये वाला जो घर देख रहे हैं, ये दोनों ही घरों में चोरी हुई है। एक साथ दो घरों में चोरी का होना। अभी नई बस्ती में ही भी आपको याद होगा, एक साथ ही काफ़ी दुकानों में चोरी हुई। अब वही सब चीज़ों को यहाँ पर मद्देनज़र रखते हुए लगता है कि चोरी की वारदातें जिस तरीके से बढ़ रही हैं, आने वाले समय में अगर जम्मू कश्मीर पुलिस ने ध्यान नहीं दिया तो लगता है और वो दिन दूर नहीं है कि हम सुबह से लेकर शाम तक लोगों के घरों में घूमते रहेंगे और ये बात कहते रहेंगे कि जनाब इस घर में चोरी हुई है, इतने पैसे की चोरी हुई है, इस घर में चोरी हुई है तो इतने सोना गया है। आज भी यही बताने के लिए हम सामने आए हैं, क्योंकि ये जो घर आप देख रहे हैं, ये वाला जो क्वार्टर है, इस क्वार्टर की अगर मैं बात करूँ, ये देख लीजिए, ये इन्होंने आज ठीक करवाया है, क्योंकि इस क्वार्टर से भी अप्रॉक्स काफ़ी पैसे जो हैं वो चोरी हुए हैं। कितने हुए हैं उसके बारे में भी जानकारी देंगे, पर ये जो ये वाला घर है, यहाँ पर एक गृह लक्ष्मी के जितना भी उनका सोना था, जब उनकी शादी होती है उस समय के जितने भी गहने थे सारे के सारे जो है चोर उठा कर ले गए हैं। और ये रेलवे कॉलोनीज अगर कहा जाए या अलग अलग तरह की कॉलोनीज कहा जाए, वो काफ़ी अपने आप में ये कहा जा सकता है कि यहाँ पर तो चोरी हो नहीं सकती है, पर जनाब यहाँ पर भी चोरी हो गई है। अब कितनी यहाँ के लिए चोरी हुई है और कब हुई है, अब वो आपको पूरी जानकारी देने की कोशिश करते हैं। ये चोरी यहाँ पर पहली बार हुई है? आज तक कभी कभी चोरी हुई सुना?
मैम एटलीस्ट यहाँ पे मैं बचपन से यहीं पर रहा हूँ, तो मेरा बर्थ भी यहीं पर हुआ था, स्कूलिंग वगैरह रेलवे स्कूल कॉलेज वगैरह मैं यहाँ सब किया हुआ। बचपन से मेरे फादर साहब भी यहीं पे रहते थे, तो मैंने ऐसा इंसिडेंट मेरी लाइफ में ये फ़र्स्ट टाइम ही हुआ है, क्योंकि यहाँ पर एक दो बारी शायद बाइक वगैरह कोई चोरी हुई है, पर वो मिल गई हैं। बाइक एक बाइक साइकिल वगैरह चोरी हुई थी, पर वो काफ़ी दिनों पहले हुई थी। बट जो इस तरह का इंसिडेंट यहाँ पर फ़र्स्ट टाइम हुआ है, क्योंकि अगर मैं तो इस चीज़ से डर रहा हूँ कि अगर बच्चे वाइफ अकेले हो, उन पर कोई हादसा हो जाए तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन लेता। चलो जो गोल्ड गया है वो तो चलो जाता है, पर मेरे लिए ये शॉकिंग है कि फ़र्स्ट टाइम यहाँ पर दिन दहाड़े साढ़े ग्यारह से साढ़े बारह, जबकि सब लोग के वो चलने फिरने का टाइम होता है, उस वक्त ये चोरी हुई है। किसी ने ये नोट किया है कि मैं इस टाइमिंग से यहाँ से जाता हूँ और एक दो घंटे के लिए बाहर होता हूँ, क्योंकि मेरा रूटीन वर्क है कि मैं इनको ऑफिस छोड़ता हूँ, उसके बाद मैं जिम चले जाता हूँ और साढ़े बारह एक बजे तक मैं वापस आता हूँ। तो विद इन ये टू आवर्स ये किसी ने इस चीज़ को अंजाम दिया हुआ है, ये मिलकर किसी ने किया हुआ है।
ये कोई सीसीटीवी कैमराज आसपास हो, कोई फ़ोटो वगैरह भी आई है या कुछ?
मैम ये पीछे वाले ब्लॉक में एक ऐसा थोड़ा सिंपल टाइप का कैमरा लगा हुआ है, जिस पे दो तीन पिक्स आई हैं, क्योंकि वो उसका जो मेमोरी कार्ड है उस टाइप का नहीं था कि वो वीडियो रिकॉर्ड कर पाए, बट कुछ ऐसी अननोन पर्सनस की पिक आई हैं जो इतनी क्लियर नहीं है, वो हमने पुलिस को दे दी हुई हैं।
हम्म हम्म।
तो अब देखो इस पर क्या कार्रवाई होती है, क्योंकि ये जो अननोन लगे हैं उसमें से पिक्स ही आई हुई हैं, क्योंकि वो टाइमिंग भी बारह बजकर एक मिनट, ग्यारह बजकर उनसठ मिनट, वही उसी टाइम पे वो पिक आई हुई हैं।
अभी तक कितनी चोरी जो है उस घर की अगर मैं उस क्वार्टर की बात करूँ, इस क्वार्टर की बात करूँ, कितना चोरी सामान हुआ है, पैसे कितने चोरी हुए हैं, आपका सामान कितना चोरी हो गया?
मैम वो सामने वाले क्वार्टर वो आरपीएफ का बंदा है, वो भी रेलवे में ही है। तो उसका तो एक्चुअली उसका पर्स वो घर पे भूल गया था, तो उसने लंच टाइम पे आना था, तो उसके फ्रेंड ने उसे लंच करा दिया था, इसलिए वो थोड़ा लेट आया। नहीं तो वो साढ़े बारह बजे के करीब अपने क्वार्टर आता है, खाना बनाता है, फिर वापस ऑफिस जाता है। तो वो उसने किसी ने दो फुलके खिला दिए होंगे तो वो आया नहीं, थोड़ा सा लेट आया। तब तक उसने अपना पर्स देखा तो पर्स में छः हज़ार थे, वो उसके चोरी हो गए। प्लस उनके साथ उनका एक और कुलीग रहता था, उसके जब उससे उसके बारे में पूछा गया कि भी आपका कोई सामान था घर पे, तो उसने कहा कि मेरे भी पंद्रह हज़ार थे वहाँ पे, तो वो भी शायद चले गए हैं। और साथ में जो सबसे ज़्यादा लूटपाट तो मेरे घर पे ही हुई है। मेरे जो एक्चुअली मेरे पैसे तो नहीं थे, पर जो मेरी वाइफ का, मेरे बच्चे के, मेरे मॉम डैड ने जितना भी शादी पे जो गोल्ड रखा था नियर अबाउट पाँच छः छः तोला, वो सारा गायब हो गया।
यहाँ पे प्रेसिडेंट साहब भी मौजूद हैं। सर, ये सब रेलवे कॉलोनीज में आपको लगता है ये सही है, यहाँ के लोग सुरक्षित हैं यहाँ?
नहीं, ये जो हालात को मद्देनज़र देखते हुए ये ठीक नहीं है, क्योंकि जो हमारा जो सेफ्टी प्रिकॉशन है, आरपीएफ है, जीआरपी है, इन लोगों ने इस पर एक्शन लेना चाहिए कभी क्यों हो रहा है क्यों नहीं हो रहा है। पहले पेट्रोलिंग लगती थी, रात को आते थे पीसीआर वाले, लेकिन आजकल पीसीआर वालों ने आना बंद कर रखा है। इसलिए मैं इसलिए सिक्योरिटी वालों को <clears throat> कहना चाहूँगा कि जैसे भी हो सिक्योरिटी के बारे में पक्का इंतजाम किया जाए और कॉलोनी में देर रात दिन में जो अननोन आदमी आए उसके बारे में टेकअप करना चाहिए इन लोगों ने, ताकि आने वाले समय में हमारे मुलाजिम day night round the clock duty करते हैं, किसी का कोई नहीं पता था किस वक्त आता है किस वक्त नहीं आता है, लेकिन उसको यही डाउट रहता है कि इस घर में होगी तो कल मेरे भी हो सकता है, मेरे भी हो सकता है। तो इस इस चीज़ को मद्देनजर रखते हुए हमारा सेफ्टी से रिलेटेड है रेलवे महकमा, ये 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 साथी है हमारा लोको पायलट है, इसका तो हमेशा दिमाग पीस एंड सेफ होना चाहिए, लेकिन नहीं, जब जिसका दिमाग यही रहेगा मैं वो गाड़ी क्या चलाएगा, क्या सेफ्टी करेगा। तो मैं इस, इस अपनी तरफ से मैं सजेशन दूंगा सेफ्टी सिक्योरिटी वालों को कि जैसे भी हो इसका जड़ तक पहुंचा जाए और जो आदमी है क्राइम क्रिमिनल है उसको जड़ से पकड़ने की कोशिश की जाए।
अभी तक आप पुलिस के पास होकर आ गए हैं?
जी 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 जी। हम ए, क्या बोलते हैं, त्रिकुटा नगर पुलिस स्टेशन भी गए थे, उनके पास एफ I R भी लिखाई है। हमारे दर्श ठाकुर जी कोई सब इंस्पेक्टर जी हैं, वो भी आए थे, उन्होंने चेक किया, कैमरे की लोकेशन भी चेक की है। तो उसके बाद अब कार्रवाई चल रही है, पुलिस अपनी कार्रवाई कर रही है। उन्होंने बोला, अब उन्होंने बोला जब भी कोई आपको इन्फॉर्मेशन कोई गलत लोग इधर कॉलोनी में आते हैं तो हमें बताओ, हम आपकी कार्रवाई और करेंगे।
ये चोरी जो जिस तरह से हमने पहले ही कहा कि आज तक चोरियां जो है लगातार जिस तरीके से बढ़ रही हैं, परेशानियां जो हैं वो ज़रूर बढ़ जाएंगी। अब जम्मू कश्मीर पुलिस को भी थोड़ा सा अब तेज़ी करनी होगी, क्योंकि अलग जिस तरह की बात करें अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स की, अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स की अगर आ, हर जगह पर चोरियां बढ़ रही हैं, एक साथ साथ 10 घरों में, चार दुकानों में, पांच दुकानों में, इस तरह से जो चोरियां लगातार बढ़ रही हैं, ये परेशानी का सबब आने वाले समय में लोगों के लिए हो जाएगा कि आखिरकार अपने घर में कोई भी सामान रखना मुश्किल हो जाएगा, अपने घर में किसी तरह का सोना रखना मुश्किल हो जाएगा। इसके अलावा अपने घर में कोई पैसे भी रख नहीं पाएगा, क्योंकि इमरजेंसी का किसी को पता नहीं होता है। इसीलिए महिलाओं की कोई चीज़ें जो है उनके पास होती ही होती हैं, तो वो घरों पर रह जाना मुश्किल हो जाएगा। देखिए, ये जितने भी डब्बे हैं इस तरीके से अभी तक इन लोगों ने कुछ समेटा नहीं है, ताकि पुलिस जो है एक बार आकर जांच पड़ताल कर ले। पुलिस एक बार आई तो है, पर पुलिस से दोबारा से दरख्वास्त की जाती है कि कृपया करके यहाँ पर जितनी जल्दी हो सके ध्यान दीजिए कि जो चोरियां चुकारियों का जो मामला लगातार बढ़ रहा है वो जितनी जल्दी हो सके उतना कंट्रोल हो जाए, ताकि और लोगों को परेशानियां जो हैं वो ना हो सकें। यहाँ पर भी जो दो चोरियां हुई हैं, क्योंकि ये जो एक इलाका है काफ़ी ज़्यादा भीड़ भाड़ वाला इलाका होता है, इसमें कोई भी दो राय नहीं है, पर यहाँ पर पुलिस भी उस लेवल में यहाँ पर मौजूद रहती है। पर अगर पुलिस के होते हुए भी अगर यहाँ पर इस तरह की कार्रवाई हो रही है, इसका मतलब तो ये है कि कहीं ना कहीं कोई ना कोई चूक तो ज़रूर है। आप लोग इस तरह से बने रहिए Jammu Parivartan के साथ। मुझे और रोही जी को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।